एशिया के दूसरे देशों की तरह भारत में भी कला के विकास पर गरी हुई मूर्तियों के बुर्द धार्मिक पूर्वाग्रा का महत्पूर पुरभाप पड़ा तो यहां बताया गया है जैसे की एशिया के और देश थे उन देशों में भी कला के विकास पर उनकी मूर्तिय अगयरा थे उस पर बहुत अधिक धारमे प्रभाप दिखाई दिया है उसी तरह हमारी जो कला है Państwo gör bunları जो मुर्थियों बनी है उस पर भी बहुत जादा धारमे प्रभाप दिखाई देता है तो बेद मूर्ती पूजा के बुर्ध थे और बहुत धर में भी अपेक्शक्रत बाद के समय में ही बुद्ध की मूर्तियों और चित्र बनाए गए तो बेदों में कहा गया है कि मूर्ती पूजा नहीं करनी चाहिए तो बेद मूर्ती पूजा के बुर्ध में है और जो बहु कि बहुत शक्त शाली नियुए है देखने में बुद्ध की प्रत्म और बाइ sowas वा यूक में तो इस भी सन के आरंब में इसन स्ञार के पर किर्धी भुआ जो कुछ हो चीना प्रहाब के करल्ज वी भीषिए चीना विवा वन अवस्तहों पर चीनी प्रुभाब दिखाई पगता है। जो भारतिय कला काुधियास हम देखते हैं तो अलग-लग अवस्तहों पर हमें चीनी प्रुभाब दिखाई देता है। मुर्ण देथी उत énormément अधिक प्रुभावित थी । उसमें जो बिशाल शक्तिशाली और प्रभाव शाली जो पत्थर की मूर्ती लगी है वो कुशार योक में बनाई गई थी इस्वी सन के आरंब के आसपास और जो भारत की जो कला है वो चीनी जो प्रभाव है उस पर दिखाई देता है चीनी कला का प्रभाव काफी दिखाई स् graphics star 54 शताब्दी इसपी में with काल जाता है जंटा की घुफाईं खोदी गई और उन भित्ति चित्र बनाए गए तो जो यह जनता की गफाई बनाई जाता unbelievable बिवारत का पर I चित्र बनाए गए है तरह तरह के बाग और बादामी की गुफाई भी इसी काल की है तो जो बाग और बादामी की गुफाई है वो भी गुप्त काल की है अजन्ता हमें किसी सवपनिकी तरह दूर किंटू असल में किगदम बास्तिविक दुनिया में ले जाती है तो अजन्ता कि जो गुफाएं हैं उसमें हम जाके देखते हैं तो मैं ऐसा लगता है कि हम कोई सपना देख रहे हैं लेकिन जो ये गुफाएं है और जो इनमें चित्र बनाए गए बिल्कुल बास्तिरिक दुनिया के लगते हैं तो ऐसा लगता नहीं है कि ये काल्पनिक चीजें ऐसा लग कुरके स्वामी थे उनुहोंने क्या कहा था कि इल रहना चाहिए महलाओं पास नहीं जाना चाहिए और उनको देखना भी नहीं चाहिए क्यूंकि बहुत खतरनागी होती है Casey C那么 जो चित्र बनाये थे उसमें इस्त्रियों की कमी नहीं थी काफी कुछ चित्र इस्त्रियों के ही बनाये थे तो बहुत सुन्दर सुन्दर इस्त्रियों बनाई थी राजकुमारियां थी इसमें गायकाएं होती थी नर्तिकियां होती थी बैठी ख़़ी शरंगार करती हुई या शोभा यात्राइं होती है उसमें जाती हुई इस तरह कि उन्हों ने चित्र बनाए थे जब कि ये लोग कहते थे कि जो इनके स्वामी थे उनका कहना था कि इस तरीयों के पास नहीं जाना चाहिए इस तरीयों से बनाए थे ये चित्रकार बिक्षू संसार को और जीवन के गतिशील नाटक को कितनी अच्छी तरह जानते थे तो जो ये चित्रकार थे उनको पूरी तरह से पता था कि ये बिक्षू का जो संसार होता है वो कैसा होता है उनका जो गतिशील जीवन है वो उनको पता था उन्हो उन्हें बोदिस्त को उनकी शान्त लोकोतर गर्मा में चित्रित किया है तो जो यह चित्रकार थे बहुत अच्छे थे चित्रकारी करने में तो उन्होंने जो चित्र बनाए यह चित्र नहीं प्रेम से बनाए थे जितने प्रेम से उन्होंने बोद्ध की प्रितमाय बनाई थी जो बहुती शान्त लगती थी गर्मा मैं थी उसी तरह से उन्होंने ये चित्र बनाए थे इस तरहों के साथ में आठ में शिताब्दियों में ठोस चटान को काट कर एल औरा के बिशाल गुफाएं तियार हुई जिनके बीच में कैलाश का बिशाल मंदिर है तो साथ में आठ में शिताब्दियों में ठोस चटान को काट कर एल औरा की बिशाल गुफाएं बनाई गई थी इस गुफाओं में क्या है कैलाश का बिशाल मंदिर है तो 34-6 शताबदी में अजन्ता की गुफाएं बनी थी और 7-8 शताबदी में ठोस चटान को काडर अलॉरा की गुफाएं बनाई गई थी तो जो ये बिशाल मंदिर है हम इसको देखकर कल्पना भी नहीं कर सकते कि मनुशने इसको कैसे बनाया होगा या हम कह सकते हैं कि मनुशने पहले इसकी कल्पना की होगी फिर इसको अपना रूप दिया होगा आकार दिया होगा तो ये बहुती बिशाल मंदिर है बहुती सुन्दर मंदिर है कलाश का मंदिर तो एली फेंटा की गुफाएं भी इसी समय की है तो एलिफेंटा की जो गुफाई हैं वो भी सात्मी आठमी शताब्दी की हैं और जहां प्रभावशाली और रहसमें तिर्मूर्ती बनी है तो जो एलिफेंटा की गुफाई हैं उसमें बनी हुई है तिर्मूर्ती और जो एलॉरा की गुफाए है उसमें बना है कैलाश का बिश्राल मंदिर और दश्य भारत में महावली पुरहम की इमारतों का निर्मार भी इसी समय हुआ था तो जो भारत का साउथ है दश्य भारत है महावी जो महावली पुरहम का इमारत है वो भी उसका निर्मारवी सात्मी आठ्मी शताब्दी में हुआ था तो सात्मी आठ्मी शताब्दी में एलॉरा की गुफाएं बनी और दश्य इमारत में महावली पुरम की जो इमारत है वो भी इसी समय बनी थी एलिफेंटा की गुफाओं में नट्राश शिप की एक खंडित मूरती है जिसमें शिप नरब्दी की मुद्रा में है तो एलिफेंटा की गुफा है उसमें नट्राश शिप की एक मूरती लगाई गई है जो की खंडित है टूटी हुई है और इसमें दिखाया गया है कि जो श अवस्ता में तूटी पूटी अवस्ता में है। लेकिन फिर भी मूरती हैं बहुती decrease, कहा और दोस्त फिर बहुती दौटी का है। अब जो इसकी कल्पन गो वहुती दौटी किया बनानी की उसकी गल्पना बहुती बिस्तित होगी, कोड़ी बिशाल का है। तो बिटिश संग्राले में विशुका स्रिजन और नाश करते हुए नटराज शिप की एक और मूर्ती है तो बिटिश संग्राले है उसमें भी एक नटराज की मूर्ती है नटराज शिप की जो मूर्ती है वो क्या दिखाया गया है उसमें दिखाया गया है कि विशुका उन्ह उन्हें क्या लिखाता कि जो ये मूर्ती बनाई गई है तो उस समय का जो युग था उस समय की जो बिशाल था थी उसको दिखाया गया है कि उस समय का जो युग था अपने समय का कितना भब्बी युग था वो कितना बिशाल युग था जो इसमें इतनी अच्छी अच्छी कल जो बॉदिस्ति की शुदात्मा को इस तरह उद्गाटित करती है जैसे दरपढ में प्रत्विंब है एक ऐसा चेहरा है जिसमें समुद्र की गहराईों की प्रिशानती ड्रबर निले आकाश की सच्छतर इंसानी पहुंस से परेका परमसंदर मुर्तवान हुआ है तो यहां प गो क्या है कि इसको देखकर जो बॉदिस्त थे उनकी शुदात्मा के दर्शन हो जाते हैं इस सर को देखकर हमें पता चलता है जो बहुत लोग थे उनकी आत्मा कितनी शुद्ध थी कितनी पवित्री थी तो जैसे हम अपना शीशे में चित्रब अपना प्रित्विम देखत बैसे ही इस सर को देखकर हमें जो बौदिस्त हैं उनकी शुद्धा आत्मा के दर्शन हो जाते हैं तो ये एक ऐसा चेहरा है जिसमें क्या है समुद्र की गहराई की जो शांती होती है और नीले आकाश की सच्चता होती है वो है इसमें और इंसानी पहुंच से परे का जो परम सौंदर इसमें मुर्तवान हुआ है तो यहां पर हमारा टॉपिक खतम हो गए यहां पर यही बताया गया है कि जो हमारी कला थी उसका प्रभाब बहुत जादा बिदेशियों पर भी पढ़ा था और हमारे देश की कला को बिदेशियों ने भी अपनाया था हमारी जो लेखन के बारे में इसमें बताया गया है